Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and EditorialAnalysis of 23rd of October 2021. तो गाइस आज है तारीख 23 अक्टूबर 2021 और है सैटरडे। देखेंगे आज का the Hindu complete newspaper. The Hindu complete newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को ये कंप्लीट न्यूज़पेपर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम और फिर जाकर सर्च बॉक्स में टाइप करना है Deepak Yadav education. As you can see guys, आप लोगों को ये वाला चैनल मिल जाएगा, उस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। देखो, अगर आप लोगों को इस तरीके से ये चैनल नहीं मिलता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, वो लिंक इसी चैनल का है। जैसे आप उस पर क्लिक करोगे ऑटोमेटिकली ये चैनल ओपन हो जाएगा, इसको जाकर ज्वाइन कर लेना। नाउ ज्वाइन करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर आपको डेली बेसिस पर द हिंदू न्यूज़पेपर मिल जाता है, Daily Current Affairs के वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है, डेली बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं और ये सारी चीज़ें मिलती हैं बिल्कुल फ्री में, तो जाकर इसको ज़रूर ज्वाइन करना। नाउ बढ़ते हैं आगे, और आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के एक क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोगों को मैप में जाकर देखना है गल्फ ऑफ लायन को कहाँ पर है ये एग्जैक्टली लोकेटेड। अच्छे से मैप में देखना है इसके आसपास कौन-कौन सी कंट्रीज़ हैं। देन उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि यूपीएससी प्रीवियस ईयर साल 2013 के प्रीलिम्स में पूछा गया था। आपको मालूम होगा डेली बेसिस पर यहाँ पर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी हम लोग सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन क्या था, which one of the following can be found as a pollutant in drinking water in some parts of India. Bharat के कुछ हिस्सों में जो पीने का पानी है उसमें बहुत सारे पॉल्यूटेंट्स पाए जाते हैं। तो यहाँ पर आप देख पाओगे यहाँ पर 5 पॉल्यूटेंट्स के नाम दिए गए हैं। इसमें से बताना यह है कि कौन सा पॉल्यूटेंट पानी के अंदर पाया जाता है। अब यहाँ पर ये आर्टिकल अभी हाल ही में चर्चा में भी था, मतलब कि ये कुछ पॉल्यूटेंट्स हैं जो कि चर्चा में थे और मतलब डायरेक्टली अगर आपने वो वीडियो देखा होगा Daily Current Affairs वाला तो इस क्वेश्चन को बहुत इजी सॉल्व कर पाओगे, क्योंकि वहाँ पर मैंने बताया था क्योंकि बिहार के अंदर एक रिपोर्ट पब्लिश हुई और इस रिपोर्ट ने काफ़ी सारी चीज़ें ये बताई हैं। इनमें से कुछ पॉल्यूटेंट्स हैं जो कि वहाँ पर वो पानी के अंदर पाए जा रहे हैं, प्लस पानी के साथ साथ वो फूड चेन में भी आ चुके हैं। ठीक है, तो यहाँ पर ऑप्शन दिए गए आर्सेनिक, दूसरा सॉर्बिटोल, तीसरा फ्लोराइड, चौथा फॉर्मेल्डिहाइड और पांचवा यूरेनियम। तो इनमें से आपको बताना है कि कौन सा जो पॉल्यूटेंट है वो पानी के अंदर पाया जा रहा है भारत के कुछ हिस्सों में। लेकिन अभी रुको, ये क्वेश्चन खत्म नहीं हुआ है। यहाँ पर आपको ऑप्शन दिए गए, लेकिन इस ऑप्शन में से कोई एक भी हो सकता है, दो भी हो सकता है, तीन भी हो सकता है या पांचों भी हो सकते हैं। ऑप्शन यहाँ पर है A one and three only, B two four and five only, C one three and five only, D या फिर पांचों के पांचों पाए जाते हैं। तो इसका आंसर आप लोग सर्च करना, इसमें आपको बहुत सारी चीज़ें जानने को मिलने वाली हैं, मुझे ही बहुत सारी चीज़ें जानने को मिली हैं, आपको भी डेफिनेटली मिलेगी। ओके, साथ ही साथ इसका जो आंसर है करेक्ट आंसर मैं नीचे प्रोवाइड करवा चुका हूँ और टेलीग्राम पर भी प्रोवाइड करवा चुका हूँ, वहाँ से भी आप लोग इसको देख सकते हो। ठीक है, तो सॉल्व करने की कोशिश करनी है और जिन्होंने यहाँ पर अगर पिछले कुछ दिनों पहले वाला Daily Current Affairs का वीडियो देखा होगा तो उसको ईजिली आप सॉल्व कर पाओगे, क्योंकि यहाँ पर इस आर्ट मतलब मैं क्वेश्चन वही लाने की कोशिश कर रहा हूँ ज़्यादा से ज़्यादा जो कि हमारे करंट इशूज से रिलेट हो रहे हैं। ओके, तो चलो शुरुआत करते हैं। ये है आज का सबसे पहला आर्टिकल, लेकिन उससे भी पहले एक और बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन वो ये है कि देखो टेलीग्राम चैनल आपको वही ज्वाइन करने हैं जिन दोनों का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। दो टेलीग्राम चैनल हैं, एक है Deepak Yadav Education और दूसरा है Deepak Yadav Education ब्रैकेट में नोट्स लिखा है वो वाला। तो उन्हीं दोनों को ज्वाइन करना, क्योंकि बहुत सारे फेक चैनल बन चुके हैं, दो फेक चैनल और चल रहे हैं वहाँ पर और मुझे नहीं पता वहाँ पर क्या क्या डाला जा रहा है, तो उसको वहाँ बिल्कुल भी ज्वाइन नहीं करना है। यहाँ पर आप लोग यहाँ पे ज्वाइन कर सकते हो इन चैनल्स को और यहाँ से आप पीडीएफ वगैरह ले सकते हो। मैं आपको दिखा देता हूँ, ये वाला चैनल है, एक तो आपको ये देखने को मिलेगा, ये नोट्स वाला चैनल है, दूसरा एजुकेशन वाला चैनल है। इन दोनों को ही आप लोगों को ज्वाइन कर लेना है क्योंकि यहीं पर आपको ये सारी चीज़ें मिलती हैं। बाकी कोई फेक चैनल भी चल रहा है, मुझे नहीं पता, न्यूज़पेपर के नाम से शायद कोई चैनल चल रहा है, तो उसको बिल्कुल ज्वाइन मत करना, ठीक है। वहाँ पर मुझे नहीं मालूम है एग्जैक्टली क्या क्या हो रहा है और आप लोग ज्वाइन करके फिर वहाँ पर कुछ भी वहाँ पे डिमांड की जा सकती है, इसको ध्यान में रखना। ओके, अब जो ये पहला वाला आर्टिकल है, यहाँ पे देखो एनवायरनमेंट के पर्सपेक्टिव से काफ़ी सारा डिस्कशन किया गया है। अभी आपको मालूम है सबसे इंपॉर्टेंट मीटिंग आने वाली है, वो मीटिंग आने वाली है ग्लासगो के अंदर होने वाली है, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज 26 की मीटिंग होगी। 31 अक्टूबर को हम लोगों को ये मीटिंग देखने वाली है, 31 अक्टूबर से स्टार्ट होने वाली है। और इस मीटिंग के अंदर क्या डिस्कशन होगा, इस समिट के अंदर डिस्कशन होगा पूरा का पूरा एनवायरनमेंट के ऊपर। आने वाले टाइम पर कंट्रीज़ एक और टारगेट रखने वाली हैं कि कितने टाइम पर हम लोग ये कोशिश करेंगे कि जो एमिशन है उसको कम से कम कर सके, पोल्यूशन है उसको कम से कम कर सकें, तो वो टारगेट हम लोग रखने वाले हैं। तो यहाँ पर एक आर्टिकल है, इसी आर्टिकल के अंदर बहुत सारे जो हमारे मार्केट्स सीनियर ऑफिशियल्स हैं, ठीक है, इनको इनका कुछ स्टेटमेंट है, स्टेटमेंट हमारे लिए मायने नहीं रखता है, लेकिन अभी देखो ये मीटिंग होने वाली है आने वाले टाइम पर, उसके बाद डेफिनेटली हमारे पास बहुत सारी इन्फॉर्मेशन होगी। लेकिन अभी क्या है, अभी यहाँ पर देखो फोकस ये रखा गया है कि हम लोग वापस से नेट ज़ीरो की तरफ बढ़ेंगे और डेफिनेटली हम लोग पहले से ही फोकस ये कर रहे हैं कि हम लोग जो एमिशन है उसको कम से कम कर सकें और इसी वजह से हम लोगों ने ज़ीरो एमिशन तक का टारगेट चूज़ कर रखा था। बहुत सारी कंट्रीज़ ने अपना टारगेट 2050 तक का रख रखा है, बहुत सारी कंट्रीज़ ने बोला है हम लोग 2030 तक अपने एमिशन को ज़ीरो कर देंगे, मतलब पोल्यूशन हम लोग नहीं करेंगे, ठीक है, क्योंकि आज के टाइम पर पोल्यूशन एक बहुत बड़ा कारण बन चुका है क्लाइमेट चेंज का। और क्लाइमेट चेंज मतलब कि ग्लोबल वार्मिंग वगैरह की सिचुएशन आपको ज़्यादा देखने को मिल रही है। लगातार एनवायरनमेंट, लगातार हमारा जो पृथ्वी है, अर्थ है, उसका टेम्परेचर इंक्रीज़ हो रहा है और टेम्परेचर इंक्रीज़ होगा तो उससे बहुत सारी प्रॉब्लम्स देखने को मिलती हैं। फॉर एग्जाम्पल सबसे बड़ी प्रॉब्लम ग्लेशियर्स मेल्ट हो रहे हैं, ठीक है, जो बर्फ़ है वो पिघल रही है। अब ग्लेशियर्स मेल्ट होंगे तो उससे दूसरी प्रॉब्लम और क्रिएट हो जाएगी, जो सी वाटर है, समुद्र का पानी है, वो भी इंक्रीज़ होता हुआ नजर आएगा। अब समुद्र का पानी इंक्रीज़ होगा तो उसी से तीसरी प्रॉब्लम और रिलेट हो जाएगी। क्या होगा, जो कोस्टल एरियाज है या फिर कुछ आइलैंड्स है वो डूबते हुए नजर आएंगे। तो ऐसी प्रॉब्लम्स बहुत सारी देखने को मिल सकती हैं। तो उसी चीज़ को टैकल करने के लिए हम लोग आज के टाइम पर एमिशन को कम से कम करने की कोशिश कर रहे हैं। आपको मालूम होगा कि इसी को हम लोग बोलते हैं नेट ज़ीरो एमिशन, ताकि हमारा एमिशन कम से कम हो जाए और ये क्लाइमेट चेंज की सिचुएशन को हम टैकल कर सकें, अदरवाइज़ ये ग्लोबल वार्मिंग ऐसे ही बढ़ता रहेगा। तो यहाँ पर 2015 में भी ये एग्रीमेंट हुआ था, इस पिक्चर में आप लोग देख पा रहे होंगे लगभग 190 कंट्रीज़ ने कमिट किया था कि हम लोग ग्लोबल वार्मिंग को लिमिट में करने वाले हैं। और आप कह सकते हो कि जो टेम्परेचर मतलब एक तरीके से पहले काफ़ी तेज़ी से इंक्रीज़ हो रहा था, उसको हम लोग धीरे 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 कम कर देंगे। और यहाँ पे बहुत सारी कंट्रीज़ ने फोकस रखा, जैसे यूनाइटेड किंगडम आया, फ्रांस आया, इन्होंने बोला हम लोग 2050 तक अपना जो टारगेट है नेट ज़ीरो वाला उसको अचीव करेंगे, ठीक है। और इसी चीज़ को देखते हुए इंडिया के ऊपर भी काफ़ी प्रेशर पड़ा, क्योंकि इंडिया एक थर्ड लार्जेस्ट एमिटर बनता है पूरे दुनिया में, मतलब पोल्यूशन इंडिया के अंदर भी बहुत होता है। यूएस टॉप पर, चाइना टॉप पर, उसके बाद इंडिया भी आपको इसी लिस्ट में देखने को मिलेगा, यहाँ पर भी पोल्यूशन बहुत होता है। तो इंडिया का भी यहाँ पर यही टारगेट है, हम लोग भी फोकस यही कर रहे हैं कि हम लोग जल्द से जल्द क्या कर सकें, इस एमिशन को ख़त्म कर सकें। देखो एकदम से हम लोग एकदम से इसको ख़त्म भी नहीं कर सकते, एक रात में हम लोग अगर ख़त्म करेंगे तो इससे बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ने वाला है पूरे के पूरे इकोनॉमी के ऊपर, ठीक है। एकदम से भी नहीं ख़त्म कर सकते, क्योंकि एकदम से ख़त्म कर देंगे तो बहुत सारी इंडस्ट्रीज़ वगैरह एकदम से बंद हो जाएंगी, है ना। तो इसी के ऊपर इसीलिए यहाँ पर टारगेट रखा गया है कि धीरे धीरे हम लोग दूसरी चीज़ के ऊपर इसका ऑल्टरनेटिव लेकर आएंगे और इस पोल्यूशन को कम करते हुए चले जाएंगे। अब यहाँ पर आप कह सकते हो इसको लेकर एक मीटिंग होगी और वो जो मीटिंग होगी आने वाले टाइम पर समिट होगा, उसके बारे में और भी बहुत सारी डिस्कशन निकल कर आएगी। साथ ही साथ एक फोकस ये भी रखा जाता है जो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं, डेवलप्ड लास्ट में मैं ईडी लगा रहा हूँ, जैसे कि यूएस वगैरह डेवलप्ड कंट्रीज़ हो गई, तो ये कहीं ना कहीं क्या कर सकती हैं, एक मदद कर सकती हैं डेवलपिंग कंट्रीज़ की, डेवलपिंग कंट्रीज़ की मदद कर सकती हैं, उनको कुछ फाइनेंस वगैरह प्रोवाइड करवा सकती हैं और भी सपोर्ट कर सकती हैं, ताकि ये कंट्रीज़ कुछ ना कुछ ऑल्टरनेटिव लेकर आ सकें अपने एमिशन के तौर पर। तो ये यहाँ पर फोकस रखा गया है। उसके बाद यहाँ पे जितनी भी कंट्रीज़ हैं ये मेन फोकस रख रही हैं 2050 तक हम लोग अपने एमिशन को कम कर सकें, और साइंटिस्ट का कहना ये एक बहुत बढ़िया स्टेप होगा, इससे जो हमारा एवरेज टेम्परेचर लगातार जो इंक्रीज़ हो रहा है वो लिमिट में आएगा, वो थोड़ा सा यहाँ पर कंट्रोल होता हुआ हम लोगों को नज़र आने वाला है। ये हम लोग यहाँ पर फोकस रखेंगे। I hope आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हो चुकी हैं। आगे ये आर्टिकल और ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है आने वाले टाइम पर, मतलब अभी कुछ ही दिन रह गए हैं जस्ट, उसके बाद यहाँ पर हमारे पास सारी इन्फॉर्मेशन आ जाएगी। अब उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल, छोटा सा आर्टिकल है, अगेन एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। अब यहाँ पर आप कह सकते हो कि जो चीज़ें हैं वो हमारे एग्ज़ाम के लिए तो डायरेक्टली इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन एग्ज़ाम के लिए कुछ चीज़ें हैं यहाँ पर जो डायरेक्टली इंपॉर्टेंट हो सकती हैं, वो उसको हम लोग सिलेबस के पॉइंट ऑफ व्यू से एनालाइज करेंगे। आर्टिकल में क्या चर्चा हो रही है, लगभग 700 पीपल को डिटेन किया गया, कस्टडी में लिया गया है जम्मू एंड कश्मीर के अंदर। अब ये कब किया गया, अभी कुछ दिन पहले की बात है, जब यहाँ पर हमारे होम मिनिस्टर विजिट कर रहे हैं कहाँ पर, जम्मू एंड कश्मीर में, तो विजिट के तौर पर, इनके विजिट के तौर पर यहाँ पर इतने सारे लोगों को कस्टडी में लिया गया है। अब कस्टडी में लिया गया है, अब आप कहोगे इतने सारे लोगों को एक साथ कस्टडी में लिया गया, कोई लॉ है, कोई एक्ट है उसके अंडर में, तो क्या गया होगा ये काम? बिल्कुल, तो यहाँ पर है पब्लिक सेफ्टी एक्ट, ठीक है। तो ये पब्लिक सेफ्टी एक्ट है पीएसए, जिसका यहाँ बारे में यहाँ पर मेंशन्ड है, इसी का इस्तेमाल किया गया और इसी का इस्तेमाल करने के बाद यहाँ पर बहुत सारे लोगों को डिटेन किया गया, कस्टडी में लिया गया है, ये आप लोग देख पाओगे। साथ ही साथ यहाँ पे बोला गया जो हमारे होम मिनिस्टर विजिट करेंगे कहाँ पर, जम्मू एंड कश्मीर के अंदर, ये इनकी पहली विजिट होने वाली है, ठीक है। मतलब पहली विजिट कब होने वाली है, आर्टिकल 370 जो हमारा इनऑपरेट किया गया उसके बाद से इनकी ये पहली विजिट होगी, ऐसा यहाँ पर मैंशन किया गया है। अब आप कहोगे ये सारा एग्जाम में कहाँ पूछा जाएगा, बिल्कुल मैं भी यही कह रहा हूँ, यहाँ पर एग्जाम में ये सारी चीज़ें नहीं पूछी जाएंगी, लेकिन यहाँ पर एक एक्ट है जिसके बारे में डेफिनेटली पूछा जा सकता है, वो है पब्लिक सेफ्टी एक्ट। आखिरकार ये एक्ट क्या है इसके बारे में डिस्कशन करेंगे, क्योंकि जितने भी एक्ट लॉज हैं ये सब हमारे जीएस पेपर टू पॉलिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। तो जैसा मैंने बताया आपके सिलेबस के अंदर काफ़ी सारी चीज़ें मैंशनड है, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, एग्जीक्यूटिव, वहाँ से आप लोग इसको रिलेट कर सकते हो। सबसे पहली बात पब्लिक सेफ्टी एक्ट, इसके अंदर क्या है, इसको हम लोग प्रिवेंशन डिटेंशन लॉ बोलते हैं। मतलब कि एक तरीके से कुछ घटना होने से पहले उसको प्रिवेंट करने के लिए यहाँ पर किसी के ऊपर हमें शक है तो उसके उसको कस्टडी में लिया जा सके, उसको अरेस्ट किया जा सके, उसके लिए यहाँ पर इस लॉ का इस्तेमाल किया जाता है। तो under Jammu and Kashmir public safety act 1978 कोई भी पर्सन को कस्टडी में लिया जा सकता है ताकि यहाँ पर प्रिवेंट किया जा सके, ठीक है। मतलब कि जो एक तरीके से कोई भी जो हमारे स्टेट को थ्रेट पहुंच सकता है, हमारे स्टेट की सिक्योरिटी को थ्रेट पहुंच सकता है, उसके अगेंस्ट में अगर किसी व्यक्ति को कस्टडी में लेना है तो डेफिनेटली लिया जा सकता है इस पब्लिक सेफ्टी एक्ट के अंदर। तो ये आपको ध्यान देना है। उसके बाद यहाँ पे बोला है कि कितने टाइम तक डिटेंशन हो सकती है, तो लगभग दो साल तक यहाँ पर डिटेन किया जा सकता है किसी भी व्यक्ति को, ओके। उसके बाद कौन एनफोर्स करता है, तो जितने भी डिटेंशन ऑर्डर होते हैं, मतलब ये जो ऑर्डर है ये कहाँ से आता है, इस ऑर्डर को पास करता है डिविजनल कमिश्नर या फिर डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद यहाँ पर एक एक और क्वेश्चन ये आता है, क्या इसको चैलेंज नहीं कर सकता? मान लो किसी व्यक्ति को डिटेन कर लिया गया, किसी एक पर्टिकुलर व्यक्ति को डिटेन किया गया पुलिस के थ्रू, यहाँ पर पब्लिक सेफ्टी एक्ट इस्तेमाल करने के बाद उसको कस्टडी में लिया गया। अब यहाँ पर ये चैलेंज नहीं कर सकता इस चीज़ को कि मुझे कस्टडी में क्यों लिया गया, मुझे छूट चाहिए। बिल्कुल चैलेंज भी किया जा सकता है, लेकिन चैलेंज एक पिटीशन के तौर पे किया जा सकता है, उसका नाम है हेबियस कॉर्पस पिटीशन। ये सब आप लोग पढ़ोगे, एक तरीके से बहुत सारी पिटीशंस आप लोग यहाँ पे पढ़ने वाले हो आगे जब पॉलिटी पढ़ोगे तो। अभी फिलहाल हेबियस कॉर्पस की चर्चा हो रही है, तो हेबियस कॉर्पस पिटीशन फाइल करने के बाद, मतलब ये जो पिटीशन है ये उस व्यक्ति के जिसको डिटेन किया गया है उसके रिलेटिव्स वगैरह फाइल कर सकते हैं, उसके तौर पर यहाँ पर इसको चैलेंज कर सकते हैं, ठीक है।
High court supreme court court के पास पूरी पूरी जुरिस्डिक्शन है, वो इस पिटीशन की सुनवाई करे, इस पिटीशन की सुनवाई करने के बाद अपना एक फाइनल ऑर्डर दे। तो यहाँ पर आप कह सकते हो इसको चैलेंज करने के लिए भी आपके पास ऑप्शन है, ये आपको ध्यान रखना है। छोटी छोटी चीज़ों में कंफ्यूज कर दिया जाता है, तो यहाँ पर कन्फ्यूज़न बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। देन ये जो रिट है ना, हैबिस कॉर्पस की बात की गई थी, जो हैबिस कॉर्पस है इसको इशू कर सकते हैं हम लोग पब्लिक अथॉरिटीज़ के अगेंस्ट में, साथ ही साथ प्राइवेट इंडिविजुअल्स के अगेंस्ट में भी इसको इशू किया जा सकता है और सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट यहाँ पर इसकी सुनवाई करता है, ये आप लोग ध्यान रखना। उसके बाद यहाँ पर क्यों इशू किया जाता है, मतलब क्यों आप चैलेंज कर सकते हो, तो डेफिनेटली यहाँ पर कोई भी अगर जानबूझ के डिटेंशन किया जाता है तो वहाँ पर आप लोग इस पिटीशन का इस्तेमाल कर सकते हो। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। नेक्स्ट एक छोटा सा आर्टिकल आपको देखने को मिलेगा, इंडिया और यूके के रिलेशंस के बारे में चर्चा हो रही है। अब दो कंट्रीज के रिलेशन के बारे में चर्चा हो रही है, तो GS paper two international relations के पॉइंट ऑफ व्यू से ये आर्टिकल हमारा इंपॉर्टेंट होगा। साथ ही साथ यहाँ पर आप देख पाओगे बात की गई है जो इंडिया और यूएस सॉरी यूके है, यूनाइटेड किंगडम, इनके दोनों मिनिस्टर्स ने आपस में बातचीत करी। हमारे आ, इंडिया के साइड से आप देख पाओगे external affair minister S Jaishankar साहब हैं, इधर से आप देख पाओगे यूके की फॉरेन सेक्रेटरी हैं एलिजाबेथ ट्रस, ठीक है। इन दोनों ने यहाँ पे बातचीत करी है न्यू दिल्ली में बैठकर, फ्राइडे में ये डिस्कशन हुआ। साथ ही साथ यहाँ पर काफ़ी कुछ बोला गया है कि देखो दोनों कंट्रीज़ का जो रिलेशन है वो आने वाले टाइम पर और ज़्यादा बेहतर होने वाले हैं। ऐसा यहाँ पे बोला गया है कि आने वाले जो भी दस साल होंगे उसमें इंडिया यूके के रिलेशंस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाले हैं। साथ ही साथ जो यूके की फॉरेन सेक्रेटरी हैं इनके द्वारा स्टेटमेंट दिया गया कि इंडिया एक यूके का बहुत अच्छा दोस्त है, इकोनॉमिक पावर हाउस है, दुनिया की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी है और रिलेशन यूके के साथ होना इसीलिए इसी वजह से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है। ये सारी बातचीत की गई। साथ ही साथ दोनों मिनिस्टर्स ने मिलकर डिस्कशन किया है किस चीज़ को लेकर कि आपस में क्लोज कोलेब्रेशन करेंगे, कौन कौन सी चीज़ों के ऊपर। एक तो सबसे पहली बात दोनों के बीच में जो पार्टनरशिप है उसको इंक्रीज़ किया जाएगा, साथ ही साथ टेक्नोलॉजी के ऊपर काम करेंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर काम करेंगे, सिक्योरिटी एंड डिफेंस के ऊपर काम करेंगे और कोविड नाइन्टीन से लड़ने में यहाँ पर क्या क्या यूज़ हो सकता है उसको लेकर यहाँ पर एक कोलेब्रेशन करेंगे दोनों कंट्रीज़। तो आप देख सकते हो ये सारे टॉपिक्स यहाँ पर मैंशन किए गए हैं। देन उसके बाद यहाँ पे बोला गया कि देखो एक बड़ी डेमोक्रेसी है भारत डेफिनेटली। फिर उसके बाद यहाँ पे बोला गया है कि देखो यहाँ पर आपको काफ़ी सारी चीज़ें फ्रीडम देखने को मिलेगा, काफ़ी कुछ फ्रीडम में देखने को मिलेगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट भी है किसी कंट्री के लिए कि यहाँ पर काम करना चाहिए आ, मतलब भारत के साथ मिलकर। तो डेफिनेटली यहाँ पर बोला गया कि जो दोनों कंट्रीज़ हैं, जैसे कि यहाँ पर यूके हो गया, इंडिया हो गया, दोनों को मिलकर काम करना चाहिए ऐसा बोला गया। साथ ही साथ यहाँ पर एक चीज़ और मेंशन करी गई है, आपको मालूम होगा चार मई को एक और वर्चुअल मीटिंग हुआ था दोनों कंट्रीज़ के बीच में, मतलब कि वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से बातचीत हुई थी। वहाँ पर जो मिनिस्टर्स हैं उन्होंने यहाँ पर बातचीत करी थी एफटीओ को लेकर, ठीक है, फ्री ट्रेड एग्रीमेंट को लेकर। तो इसके ऊपर भी अभी मीटिंग में चर्चा हुई है। Free trade agreement, free trade agreement क्या है, यहाँ पर एक तरीके से दोनों कंट्रीज़ के बीच में जो व्यापार है वो एक तरीके से फ्री होने वाला है। फ्री मतलब कि ऐसा नहीं है कि पैसा नहीं जाएगा, बिल्कुल यहाँ पर पैसा जाएगा, लेकिन मतलब यह है कि जैसे कभी भी ट्रेड करते हैं तो मान लो यहाँ पर ये इंडिया हो गया, इधर यूके हो गया, जब हम ट्रेड करते हैं इधर से कुछ हमने यहाँ पे भेजा या इधर से कुछ यहाँ पे भेजा, तो कंट्रीज़ अपनी कंट्रीज़ में टैरिफ्स लगा रही हैं, ठीक है, और भी बहुत सारी ड्यूटीज़ टैक्सेस लगते हैं, तो उनके ऊपर छूट दी जाती है। दैट इज़ वाई यहाँ पर इसको फ्री ट्रेड एग्रीमेंट बोला जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर फ्री ट्रेड एग्रीमेंट भी दोनों कंट्रीज़ के बीच में हम लोग देख सकते हैं। देन उसके बाद अफगानिस्तान को लेकर डिस्कशन हुआ कि किस प्रकार से यहाँ पर अफगानिस्तान के अंदर शांति बनाई जाएगी, और डेफिनेटली अब की बार अफगानिस्तान के अंदर किस प्रकार से हम लोग शांति बनाने वाले हैं उसको लेकर काफ़ी सारी मीटिंग्स ऑलरेडी हो चुकी हैं। अभी हमने देखा मॉस्को के अंदर वो मीटिंग हुई थी, बहुत सारी कंट्रीज़ मिलकर यहाँ पे पैसा प्रोवाइड करवाने वाली हैं अफगानिस्तान को। ओके, ये यहाँ पर इस आर्टिकल में मेंशन्ड है। देन उसके बाद इसके ऊपर ही एक छोटा सा आर्टिकल था, ठीक है। यहाँ पर बात की गई है नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी ने लगभग आठ और टेरर सस्पेक्ट्स को अरेस्ट कर लिया है जम्मू एंड कश्मीर में, ठीक है। तो जम्मू एंड कश्मीर में लगातार बहुत सारे ऐसे लोग जिनके ऊपर शक है कि हाँ वो टेररिज्म से कहीं ना कहीं लिंक्ड हैं, तो उनको यहाँ पे अरेस्ट किया जा रहा है। और ये सब क्यों किया जा रहा है, क्योंकि अभी हाल ही में काफ़ी सारे इंसिडेंट हमने जम्मू एंड कश्मीर में देखे, बहुत सारे सिविलियंस को मारा गया है, बहुत सारे यहाँ पर सोल्जर्स हैं वो भी शहीद हुए इस पूरे के पूरे इंसिडेंट के अंदर। इन सब चीज़ों को देखते हुए लगातार सर्चिंग जारी है। एनआईए ने लगभग 10 लोकेशंस के अंदर छानबीन कर दी है। वो 10 लोकेशंस कौन-कौन से हैं, वो है श्रीनगर, कुलगम, शोपियान, मतलब ये कहीं पूछा नहीं जाएगा, ये सारे लोकेशंस आपको देखने को मिल जाएंगे, बताए गए हैं, ठीक है। अब ये है कि बहुत सारे लोग हैं जो कि कहीं ना कहीं टेररिज्म से लिंक्ड हैं, तो उनको अरेस्ट किया जा रहा है, उनको एक तरीके से उनके ऊपर आ, मतलब शक है तो उनको अरेस्ट किया जा रहा है, क्योंकि हमने देखा पिछले कुछ दिनों में लगभग यहाँ पर जो केसेस हैं, काफ़ी सारे केसेस रजिस्टर करे गए थे 10 अक्टूबर को, और वो केसेस कहीं ना कहीं टेररिज्म से लिंक थे। बहुत सारी जो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है, आतंकवादी संगठन है, चाहे वो लश्कर ए तैयबा हो, जैश ए मोहम्मद, और उसके बाद हिजबुल मुजाहिदीन हो, या फिर उसके बाद पी ए एफ एफ हो, यानी पीपल अगेंस्ट फासिस्ट फोर्स देखने को मिले। ये सारे जो काफ़ी हद तक बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं, ये जो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है, इनका इन्फ्लुएंस काफ़ी हद तक देखने को मिल रहा है, और इन्हीं का सबसे बड़ा खतरा है जम्मू एंड कश्मीर वाले रीजन के अंदर। यहीं के जो आतंकवादी है, यही आपको सबसे ज़्यादा डिस्ट्रक्शन वहाँ पर करते हुए नजर आएंगे। फिलहाल हमारी सरकार यहाँ पर स्टेप ले रही है, प्लस यहाँ पर जो हमारी फोर्सेस है वो रेगुलरली काम कर रही हैं यहाँ पर, ये आप लोग देख पा रहे होंगे। अब क्या है, इस आर्टिकल में ये सारी चीज़ें कोई पूछ नहीं रहा है, लेकिन आपको ध्यान रखना है, इस आर्टिकल को अपने सिलेबस से रिलेट करना है। यहाँ पर दो तीन चीज़ें इंपॉर्टेंट है। देखो, नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, इसके बारे में हमें पढ़े हुए बहुत सारे दिन हो गए, ठीक है। और आज सैटरडे है, वैसे भी सैटरडे में एडिटोरियल्स ज़्यादा आते नहीं है, और आज इंपॉर्टेंट एडिटोरियल है भी नहीं, एक ही आर्टिकल है, उसको तो डिस्कस करेंगे ही। लेकिन यहाँ पर क्या है, नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी एक इंपॉर्टेंट बॉडी है, काफ़ी लंबा समय हो गया है हमें इसके बारे में रिवाइज करे हुए, तो आज हम लोग इसको भी कवर करेंगे। आर्टिकल जीएस पेपर टू के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। जब भी आप लोग यहाँ पर पॉलिटी पढ़ोगे, वहाँ पर एक चैप्टर पूरा दे रखा है एनआईए के ऊपर, ठीक है। तो अब क्या है नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, ये जो बॉडी है इसके नाम से आपको समझ में आ रहा होगा, हाँ इन्वेस्टिगेशन करने के लिए एक पर्टिकुलर बॉडी बनाई गई है। हाँ ऐसा ही है, लेकिन इस बॉडी को बनाया गया है नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी एक्ट 2008 के अंडर में, ठीक है। ये 2008 के एक्ट के अंडर में बनाया गया। क्यों? क्योंकि 2008 में हुआ क्या था, एक बहुत बड़ा आतंकवादी हमला हुआ था मुंबई के अंदर, आपको मालूम होगा। तो उसके बाद यहाँ पर इस एनआईए एक्ट को बनाया गया है ताकि हम लोग क्या कर सकें, ये जो टेररिज्म है, जो आतंकवाद है, इससे कॉम्बैट कर सकें, ये यहाँ पे फोकस रखा गया। साथ ही साथ ऐसे कोई इंसिडेंट जो कि हमारे कंट्री की सॉवरेनिटी के लिए, हमारे कंट्री की सिक्योरिटी के लिए, इंटीग्रिटी के लिए खतरा है, उसके ऊपर भी हम लोग यहाँ पर फोकस रख सकें, तो मतलब उसको भी हम लोग कॉम्बैट कर सकें, उसके ऊपर भी एनआईए काम करता है। देन उसके बाद बहुत सारी स्मगलिंग देखने को मिलती है, करेंसीज की स्मगलिंग देखने को मिलती है, तो उनके ऊपर भी यहाँ पर एनआईए स्टेप्स लेता है, ये आपको ध्यान रखना है। लेकिन जो मेन ऑब्जेक्टिव है एनआईए का वो यही है, जो टेररिज्म है उससे कॉम्बैट करना, उससे लड़ना। और इसी चीज़ को देखते हुए एनआईए के पास पावर्स हैं, ये कहीं ना कहीं counter terrorism law enforcement agency के तौर पर देखने को मिलता है। मतलब कि टेररिज्म को काउंटर करने के लिए बहुत सारे जो रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं या फिर लॉज हैं उनको भी इंप्लीमेंट करता है। इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली के अंदर देखने को मिलेगा। और भी बहुत सारे ब्रांचेस हैं एनआईए के, वो कहाँ कहाँ पर हैं, हैदराबाद, गुवाहाटी, कोची, लखनऊ, मुंबई, कोलकाता, रायपुर और जम्मू में। आज के टाइम पर ज़रूरत क्या है नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी की? देखो आपको बहुत सारे जो इंसिडेंट्स हैं वो देखने को मिल ही रहे हैं, चाहे वो जम्मू एंड कश्मीर के अंदर देखो या और भी वेरियस, वैसे तो जम्मू एंड कश्मीर वाले रीजन के अंदर ही आपको ज़्यादातर इंसिडेंट्स देखने को मिलते हैं जो टेररिज्म से रिलेटेड होते हैं। तो यहाँ पर क्या है, ज़रूरत इसी वजह से कि एनआईए यहाँ पर टेररिज्म को कॉम्बैट करने के लिए है। तो आज के टाइम पर लगातार जो है टेररिज्म के कॉन्फ्लिक्ट्स इंक्रीज हो रहे हैं, तो उसकी वजह से एनआईए की हमें ज़रूरत पड़ी। और 2008 के अंदर जो बहुत बड़ा अटैक हुआ था जिसको कभी भुलाया नहीं जा सकता, उसी के बाद यहाँ पर एनआईए को भी बनाया गया था। ये इसमें ये सारी चीज़ें मेंशन्ड है। एनआईए का अपना एक स्पेशल कोर्ट होता है जहां पर ये लोगों को भेजते हैं, ये आप लोग देख पाओगे। उसके बाद यहां पर और क्या-क्या चीज़ें बताई गई हैं, टेरर रिलेटेड एक्टिविटीज़ से ये डील करता है, वो सारी चीज़ें मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ, वो वापस से रिपीटेडली चीज़ें मेंशन्ड हैं। अभी नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के अंदर हाल ही में एक अमेंडमेंट हुआ था 2019 में, ये अमेंडमेंट बिल को पास किया गया था पार्लियामेंट के थ्रू। अब आप कहोगे हाँ अमेंडमेंट हुआ है मतलब बदलाव हुआ है। अब बदलाव में क्या हुआ, बदलाव के अंदर एक छोटा सा बदलाव किया गया। देखो एनआईए के पास जो पावर्स थी वो तो थी, टेररिज्म को कॉम्बैट करने वगैरह की सारी पावर्स हैं, उसी के साथ उसी के साथ साथ यहाँ पर एक और पावर ऐड कर दी गई ह्यूमन ट्रैफिकिंग की, ठीक है, मानव की जो तस्करी है उसको रोकने के लिए यहाँ पर ये एनआईए काम करेगा। साथ ही साथ जो करेंसीज होती हैं उनका एक तरीके से आप कह सकते हो कि स्मगलिंग देखने को मिलती है या फिर बहुत सारे क्राइम देखने को मिलते हैं करेंसीज के रिगार्डिंग, बैंक नोट्स के रिगार्डिंग, तो उनको भी यहाँ पर हैंडल करेगा। ये सारी पावर्स एनआईए को दे दी गई, एनआईए को एडिशनल यहाँ पर पावर्स दे दी गई थी इस अमेंडमेंट 2019 के तौर पर, ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। साथ ही साथ यहाँ पर एनआईए अब एक तरीके से और भी काम कर सकता है, जैसे कि जो यहाँ पर बहुत सारे आर्म्स होते हैं, बहुत सारे वेपन्स होते हैं जिनको बनाया जाता है, बेचा जाता है, लेकिन क्या है उन वेपन्स को बनाने या बेचने की इजाज़त नहीं है, लेकिन तब भी ये काम किया जाता है। तो इस प्रकार के केसेस भी एनआईए देखता है, प्लस टेररिज्म के केसेस तो देखता ही देखता है। ये आप देख पाओगे, ये सारी चीज़ें एनआईए के बारे में ध्यान रखना। काफ़ी दिनों बाद हमने रिवाइज़ किया है और इम्पॉर्टेंट भी है। उसके बाद एक छोटा सा आर्टिकल ये देखने को मिलेगा, यहाँ पर बात की गई है रॉकेट सिस्टम और जो ब्रह्मोस है इसको यहाँ पर हम लोग एक तरीके से डिप्लॉय कर रहे हैं, फैला रहे हैं, कहाँ पर, एलएसी पर, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर। अब आप समझ गए होंगे क्या मुद्दा है, बिल्कुल वही मुद्दा है जो कि रेगुलरली चर्चा में है कि लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर जो इंडिया और चाइना के बीच में, दोनों कंट्रीज़ के बीच में डिस्प्यूट है, लगातार इंक्रीज होता हुआ नजर आ रहा है। आज के टाइम पर भी बहुत सारे एरियाज में स्टैंड ऑफ है, तो उस चीज़ को देखते हुए इंडिया यहाँ पर क्या काम कर रहा है, अपने रॉकेट सिस्टम को फैला रहा है, खासकर तवांग वाले रीजन में अभी डिप्लॉय करेगा, ब्रह्मोस मिसाइल को तवांग वाले रीजन में डिप्लॉय किया गया है, तो उसी के ऊपर ये आर्टिकल मेंशन किया गया। जो इंडियन मिलिट्री है वो लगातार आपको तवांग सेक्टर, जो अरुणाचल प्रदेश में आपको तवांग वाला एरिया देखने को मिलेगा, वहाँ पर आपको डिप्लॉय देखने को मिलेगी, क्योंकि ये आज के टाइम पर एक बहुत ज़्यादा कॉन्फ्लिक्टेड एरिया बन चुका है इंडिया और चाइना के बिटवीन में। अब यहाँ पे बात करते हैं क्या क्या भेजा गया, तो हमारे आर्मी ने फैला दिया है पिनाका को। पिनाका आपको ये प्रकार का रॉकेट सिस्टम देखने को मिलेगा जिसमें से रॉकेट लॉन्च करते हैं हम लोग। पिनाका के बाद स्मर्च आपको देखने को मिलेगा, ये भी एक long range multi barrel rocket launch system है। तो पिनाका, स्मर्च के साथ साथ ब्रह्मोस सुपरसोनिक आपको ये जो मिसाइल्स हैं ये भी इस रीजन के अंदर फैला दिए गए हैं, ये भी देखने को मिलेगा। अब ये सब क्यों फैला दिए गए हैं, ताकि जो है चाइना का कंसर्न ज़्यादा ना बढ़ा सके हम लोग, चाइना की सरदर्दी ज़्यादा ना लें। अगर कोई भी इंसिडेंट क्रिएट होता है तो हम लोग यहाँ पर अपनी सिक्योरिटी के लिए ये सारी चीज़ें पहुँचा चुके हैं और इसका भी इस्तेमाल डेफिनेटली होने वाला है। तो पिनाका, स्मर्क और ब्रह्मोस का ये तीनों ही चीज़ें फैला दी गई हैं, कहाँ पर, तवांग वाले सेक्टर में, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। यहाँ पर जो काम की बात थी वो इतनी थी, लेकिन अभी यहाँ पर इसी काम की बात से इसको हम लोग थोड़ा सा और बढ़ाने वाले हैं, इसको और रिलेट करने वाले हैं। सबसे पहले तो ये देख लो कि इन दोनों कंट्रीज़ के बीच में कहाँ कहाँ पर डिस्प्यूट देखने को मिलता है। बहुत सारे लोगों को मालूम होगा, लेकिन जैसा मैं डेली बेसिस पर बोलता हूँ, हमारे साथ बहुत सारे लोग नए जुड़ते हैं, लगभग 400-500 लोग नए जुड़ रहे हैं, तो उनको भी यहाँ पर पूरा एक्सप्लेनेशन चाहिए होता है। तो यहाँ पे अगर आप देख पाओगे, ये इंडिया का मैप हो गया, इधर चाइना हो गया। अब इन दोनों के बीच में जो डिस्प्यूट चलता है, बॉर्डर डिस्प्यूट, वो आपको तीन रीजन के अंदर देखने को मिलता है। एक है वेस्टर्न सेक्टर के अंदर, अक्साई चीन वाले एरिया में, सेंट्रल सेक्टर में भी थोड़े बहुत एरिया है जहां पर डिस्प्यूट रहता है, और ईस्टर्न सेक्टर के अंदर जो अरुणाचल प्रदेश वाला एरिया है, इनफैक्ट जो तवांग वाला एरिया यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, यहाँ पर भी डिस्प्यूट ये देखने को मिलता है, ठीक है। तो ये हैं कुछ डिस्प्यूटेड एरियाज, ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद ये आप मैप देख पाओगे, ये अक्साई चीन वाला एरिया है, यहाँ पर डिस्प्यूट रेगुलरली आपको बढ़ता हुआ नजर आएगा। तो ये सारे मैप्स मैंने आपको टेलीग्राम पर दे दिए हैं, वहाँ से आप लोग देख सकते हो। ये मैंने क्या दे दिया, अच्छा हाँ, ये चाइना का डेट ट्रैप पॉलिसी के बारे में बता दिया गया है। चलो कोई बात नहीं, उसको ही पढ़ लेना, इंपॉर्टेंट है ही वो भी, भी ठीक है। तो इंटरनेशनल रिलेशन जब भी डिस्कस करेंगे आपको डेट ट्रैप पॉलिसी के बारे में बता दिया जाएगा। डेट ट्रैप पॉलिसी के बारे में ऐसे आपको पता ही होगा, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है, कि हमने देखा तवांग वाला रीजन की बार बार तवांग के बारे में चर्चा हो रही है। ये तो हमें पता है, हाँ एलएसी पे क्राइसिस रहता है बहुत समय पहले से, अक्साई चीन वाला एरिया है, एलएसी है, अक्साई चीन वाला एरिया कब्जा रखा है चाइना ने, ये हमें पता है। लेकिन तवांग की क्या हिस्ट्री है, क्या मतलब इसमें क्यों इतने इश्यूज क्रिएट होते हैं, ये हमें क्या, हमें इसके बारे में थोड़ी कम इन्फॉर्मेशन है। तो वो क्या है, इंडिया चाइना के बीच में जो तवांग इशू है वो यहाँ मैं आपको समझाता हूँ, ठीक है। यहाँ पर तवांग एरिया एक बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्शियल क्यों है, देखो सबसे पहली बात आपको इसकी हिस्ट्री देखनी होगी। तवांग ना तिब्बत का पार्ट हुआ करता था। अब ये तिब्बत का पार्ट हुआ करता था तो उसके बाद लगभग 1914 में एक शिमला अकॉर्ड होता है, उसके बाद एक मैकमोहन लाइन बनाई दी जाती है ब्रिटिश इंडिया और तिब्बत के बीच में, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है, उस समय ब्रिटिश इंडिया मतलब 1914 की बात की गई है, भारत आज़ाद नहीं हुआ था, इस वजह से ब्रिटिश इंडिया है और तिब्बत के बीच में ये मैकमोहन लाइन बनाई गई। अब एक ट्रीटी हुई थी, ट्रीटी के तौर पर तिब्बत ने क्या करा, तिब्बत ने तवांग को दे दिया, मतलब ब्रिटिश इंडिया को, मतलब तवांग हमारे पास आ गया, तो तिब्बत ने एक काम किया। अब इसी चीज़ को चाइना रिकग्नाइज करता नहीं है, चाइना कहता है तवांग यहाँ पर आपका पार्ट है ही नहीं, तवांग हमारा पार्ट है, तवांग चाइना ने इस चीज़ को कभी रिकग्नाइज किया ही नहीं, ठीक है। तो उसके बाद 1959 के आसपास जब करंट आज के टाइम पर जो दलाई लामा है, ठीक है, वो क्या हुए, वो तिब्बत से निकल कर आए, तिब्बत से जाकर वो कहाँ पे चले गए, तवांग में चले गए, ठीक है। अब यहाँ पर लगभग आप कह सकते हो तवांग में चले गए। अब यहाँ पर क्या हुआ, साइनो इंडियन वॉर देखने को मिली थी 1962 में। आपको यहाँ पर ये साइनो इंडियन वॉर देखने को मिली, जहाँ पर जो ये तवांग है इसके ऊपर चाइना ने कंट्रोल भी किया, लेकिन कुछ टाइम बाद यहाँ पर चाइना का कंट्रोल खत्म हुआ, तवांग को वापस से इंडियन एडमिनिस्ट्रेशन के अंडर लाया गया। लेकिन तब से ही क्या है, चाइना इसको लगातार क्लेम करता है और यहाँ पर आप देख पाओगे ऐसे डिस्प्यूट रेगुलरली देखने को मिलते रहते हैं। ये आपको क्लियर हुआ, तवांग वाला एरिया आपको क्लियर हुआ, एक एक चीज़ क्लियर हो गई है इस आर्टिकल के अंदर। दूसरी चीज़ हमें और क्लियर करनी है, ये भी हमने देखा था पिनाका, ये जो पिनाका सिस्टम है इसको फैलाया गया, साथ ही साथ स्मर्च लॉन्ग रेंज मिसाइल को फैलाया गया। तो ये क्या है इसके बारे में आपको बता देता हूँ। पिनाका वेपन सिस्टम, देखो पिनाका वेपन सिस्टम इसका नाम दिया गया है, जो लॉर्ड शिवा का वो है ना, उसको देखते हुए यहाँ पर ये नाम दिया गया है। इसको डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन, मतलब हमारे कंट्री की प्राइड है, डीआरडीओ ने बनाया है। और आप कह सकते हो ये मतलब हमारे कंट्री के थ्रू बनाया हुआ एक मल्टी रॉकेट लॉन्चर सिस्टम है। एक आपको लॉन्चर सिस्टम देखने को मिलेगा जहां से हम लोग रॉकेट्स को लॉन्च करते हैं। काफ़ी ऊंचाई तक हम लोग रॉकेट को लॉन्च कर सकते हैं। अब जिस ट्रक से लॉन्च करते हैं, ये वेपन सिस्टम पूरा का पूरा किस ट्रक के ऊपर लगाया गया है, वो है टाट्रा ट्रक, ठीक है। टाट्रा ट्रक के ऊपर ये पूरा वेपन सिस्टम लगा है, इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। टाटा नहीं है, ये टाट्रा ट्रक है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। इसका इस्तेमाल हमने कारगिल वॉर में भी किया था, ये यहाँ पर मेंशन किया गया। पिनाका के ऊपर आज के टाइम पर और भी काम चल रहा है, इसका अपग्रेडेड वर्जन के ऊपर जो एक तरीके से काम चल रहा है हमारे पास ऑलरेडी तैयार है। 90 किलोमीटर तक का यहाँ पर इसकी रेंज होने वाली है, ये आप देख पाओगे। दूसरा स्मग सिस्टम जो है ये भी एक लंबी कन्वेंशनल रॉकेट सिस्टम ही देखने को मिलेगा। इसकी भी जो मैक्सिमम रेंज है वो 90 किलोमीटर्स के आसपास है और ये भी कहीं ना कहीं हमारी इंडियन आर्टिलरी को, इंडियन की, इंडिया की जो तोपे वाली सिस्टम है उसके अंदर कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा रोल प्ले करता है।
और जो स्मग का सिस्टम है इसको सबसे पहली बात सोवियत के थ्रू डिज़ाइन किया गया था नाइनटीन एटीज़ में, और सबसे पहली बात सोवियत यूनियन में डिप्लॉय किया गया इसको नाइनटीन एटी नाइन में। तो ये आपको ध्यान रखना है, ये यहाँ यहाँ से कॉन्सेप्ट लिए गए हैं। ओके, तो दोनों का ही बहुत बड़ा रोल आपको देखने को मिल जाएगा। आई होप आपको सारी इन्फॉर्मेशन, एक एक छोटी इन्फॉर्मेशन इस आर्टिकल के रिगार्डिंग क्लियर हो चुकी होगी। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर काफ़ी सारे आर्टिकल पॉलिटिक्स से रिलेटेड हैं, यहाँ पे ये हमारे काम के हैं नहीं। उसके बाद यहाँ पे आपको कुछ न्यूज़ आर्टिकल्स देखने को मिलेंगे, यहाँ पर भी कुछ काम का नहीं है, आप खुद एक बार गो थ्रू कर सकते हो। हाँ, एक आर्टिकल ये है जहाँ पे एयर बबल को लेकर चर्चा हो रही है। एयर बबल कुछ और टाइम तक कंटिन्यू रहने वाला है। एयर बबल क्या है तो आपको मालूम होगा साल 2020 में जैसे कोरोना फैला, उसके बाद यहाँ पर रिस्ट्रिक्शंस लग चुके थे, ट्रैवल वगैरह कोई कर नहीं रहा था किसी भी कंट्री में, तो ये एयर बबल एग्रीमेंट हो रहा था कि हम लोग एयर बबल एग्रीमेंट करेंगे, जिस कंट्री के साथ करेंगे वहाँ पर थोड़ी बहुत फ्लाइट्स चला दी जाएंगी और उन कंट्रीज़ के लोगों को अलाउ किया जाएगा। तो ये एयर बबल अरेंजमेंट किया गया था, आप कह सकते हो बहुत सारी कंट्रीज़ के साथ। आज के टाइम पर भारत का जो एयर बबल टाई है ये लगभग 28 कंट्रीज़ के साथ देखने को मिलेगा। तो ये यहाँ पर मेंशन किया गया है, मतलब फिर भी एग्जाम के लिए कुछ ऐसा खास इंपॉर्टेंट नहीं है, इसको आप लोग स्किप कर सकते हो। नाउ आते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट पेज के ऊपर। यहाँ पर आज हम लोग मोस्ट इंपॉर्टेंट इश्यूज़ को कवर करेंगे। हालांकि सैटरडे है, आर्टिकल्स कम है, लेकिन इश्यूज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर मैं आपको चाइना ताइवान का इशू, पूरी हिस्टोरिकल इसका बैकग्राउंड कवर करने वाला हूँ। ध्यान से बस खाली एक एक चीज़ों को सुनते रहना, बहुत इंपॉर्टेंट सेशन होगा। ठीक है, page number 11 that is world section, दुनियादारी में क्या चल रहा है। सबसे पहला आर्टिकल, कल आपने एक वीडियो देखा होगा, वीडियो काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड पे था, वो ये था कि जो बाइडन, ठीक है, जो यूएस के प्रेसिडेंट हैं, इनसे एक क्वेश्चन पूछा गया कि चाइना अगर ताइवान के ऊपर अटैक करता है तो क्या यूएस तैयार रहेगा? तो यूएस ने बोला, मतलब जो बाइडन ने बोला बिल्कुल हम तैयार हैं, हम ताइवान को डिफेंड करेंगे, ताइवान को सपोर्ट करेंगे। ठीक है, तो यही स्टेटमेंट बहुत ज़्यादा ट्रेंड करा। दूसरा क्वेश्चन ये चाइना की तरफ से उठा कि चाइना को जैसे ये पता चला कि हाँ जो बाइडन ऐसा बोल रहे हैं कि ताइवान को सपोर्ट करेंगे जब भी चाइना अटैक करेगा ताइवान के ऊपर, तो फिर यहाँ पर चाइना ने बोला कहीं ना कहीं इसकी वजह से चाइना और इंडिया, सॉरी चाइना और यूएसए दोनों के बीच में रिलेशंस बहुत ज़्यादा ख़राब हो सकते हैं, दोनों के रिलेशंस के बीच में दरार आ सकती हैं, ऐसे यहाँ पर बीजिंग के थ्रू स्टेटमेंट आ चुका है। बीजिंग ने बोला, मतलब चाइना ने बोला कि जो बाइडन का कमेंट है, ये बाइडन ने जो कमेंट किया है ना, इससे साइनो यूएस टाइज ख़राब हो सकते हैं। मतलब ये चाइना और इंडिया, सॉरी फिर से इंडिया बोला हूँ, चाइना के साथ इंडिया का ही नाम याद आता है, चाइना और यूएस के जो टाइज़ है वो हमेशा हमेशा के लिए ख़राब हो सकते हैं, डैमेज हो सकते हैं, ऐसा यहाँ पर आप देख पाओगे। अब देखो यहाँ पर आपको दो तीन चीज़ें कवर करनी होंगी। इस आर्टिकल में जो काम की चीज़ थी वो यही थी कि हाँ यूएसए सपोर्ट में आएगा, ऐसा जो बाइडन ने स्टेटमेंट दिया। लेकिन उसके बाद आप आर्टिकल खुद ही पढ़ के दे सकते हो, यहाँ पर कुछ भी काम का नहीं है। हाँ, आर्टिकल में मेंशन्ड है कि जो चाइना और ताइवान है इनके रिलेशंस बहुत ख़राब हैं। कब से ख़राब है? हाँ, दो तीन चीज़ें मेंशन्ड है जो कि हिस्टोरिकल बैकग्राउंड का इनका रिलेट करती हैं, लेकिन इसका पूरा इशू आपको कवर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो पूरे इशू को हम लोग देखेंगे। उससे पहले यहाँ पर आप देख सकते हो ताइवान कहाँ पर है, तो ये है हमारा महान भारत। अब यहाँ पर आप देख पाओगे इंडिया के कंपैरिजन में आपको ताइवान यहाँ पर देखने को मिलेगा। ठीक है, ये है ताइवान, चाइना के पास में ही है। ताइवान की अगर हम बात करें, ताइवान ना बहुत पहले लगभग 1895 के आसपास पहले हुआ क्या था, जापान का बहुत बड़ा रोल था। जापान बहुत पावरफुल कंट्री हुआ करता था। जापान ने बहुत सारी एरियाज़ के ऊपर कब्जा किया हुआ था। ताइवान पहले चाइना का ही पार्ट हुआ करता था, ठीक है। तो जापान ने ताइवान के ऊपर कब्जा किया और भी बहुत सारे कोरिया के ऊपर कब्जा किया। उसके बाद यहाँ पर आप कह सकते हो बहुत सारा चाइना का पार्ट था जिसके ऊपर कब्जा किया। मतलब जापान बहुत पावरफुल था उस समय पर। लेकिन उसके बाद होता क्या, वर्ल्ड वॉर होती है। वर्ल्ड वॉर के बाद क्या होता है, जापान का बहुत बुरा हाल होता है क्योंकि यूएस यहाँ पर कर देता है बॉम्बिंग। अब बॉम्बिंग कैसी होती है आपको मालूम होगा, हिरोशिमा नागासाकी के अंदर न्यूक्लियर बॉम्ब अटैक देखने को मिलता है। उसकी वजह से जापान जो है काफ़ी कमज़ोर पड़ता है और जापान को यहाँ से पीछे हटना पड़ता है। जापान यहाँ से पीछे हटता है, फिर ताइवान के आगे, ताइवान की तरफ बढ़ता है नहीं। अब होता क्या है, ताइवान अकेला रह गया। अब यहाँ पे जापान का पहले कब्जा था, लेकिन अब यहाँ पर ताइवान अकेला रह गया क्योंकि जापान पीछे हट गया, क्योंकि जापान के अंदर बॉम्बिंग हो गई। लेकिन उसके बाद क्या होता है, चाइना के अंदर, चाइना की कंट्री के अंदर पॉलिटिक्स शुरू हो जाता है, ठीक है। एक यहाँ पर लीडर हुआ करते थे, एक पॉलिटिकल पार्टी थी केपीटी, ठीक है, इसके पॉलिटिकल लीडर हुआ करते थे, ठीक है, वही लीड करते थे पूरे के पूरे चाइना को। लेकिन हुआ क्या, उसको लीड करते करते, उस लीडर को लीड करते करते बहुत समय हो चुका था, तो लोग काफ़ी हद तक क्या अगेंस्ट में आ गए। लोग बोले कि यार कितना लंबे समय से शासन कर रहा है इंसान, तो यहाँ पर लोग अगेंस्ट में होने लगे, ठीक है, कि यहाँ पर चाइना के अंदर कोई एक तरीके से वापस से चेंज होने, लीडर चेंज होने का कोई रूल्स एंड रेगुलेशन ही नहीं है, ये और वो करके लोग काफ़ी हद तक अगेंस्ट में हुए। तो उसी समय पर होता क्या है, यहाँ पर एक तरीके से कम्युनिस्ट विचारधारा वाला इंसान निकल कर आता है, माओ ज़ेडोंग, ठीक है। अब ये माओ ज़ेडोंग यहाँ से राइज होता है और माओ ज़ेडोंग के एक तरीके से जो विचारधारा है वो बहुत सारे लोगों को पसंद आती है और यहाँ पर बहुत सारे लोग माओ ज़ेडोंग को सपोर्ट करते हैं। मतलब चाइना की जो ओवरऑल पॉपुलेशन हुआ करती थी उस समय, उसके आधे से ज़्यादा लोग माओ ज़ेडोंग को सपोर्ट कर रहे थे। अब क्या हुआ, माओ ज़ेडोंग ने मिलकर और बहुत सारे लोगों ने मिलकर क्या करा, इन केपीटी को बहुत मारा, इनके लीडर्स को मारा और जो लीडर था उसको भगाया यहाँ से। वो लीडर जाकर यहाँ पर ताइवान में सेटल हुआ, ठीक है। तभी आपको देखने को मिलेगा बहुत सारी चाइनीज़ इन्फ्लुएंस आपको ताइवान के अंदर देखने को मिलेगी। तो ऐसी चीज़ें यहाँ पर चलती रहीं। लेकिन हुआ क्या, अब यहाँ पर आपको आगे के रिलेशन में समझाता हूँ जो करंट रिलेशन है, ठीक है। तो आई होप आपको इतना क्लियर हुआ है। जो चाइना ताइवान के रिलेशनशिप हैं वो लंबे समय से काफ़ी हद तक ख़राब हैं, ये हम लोग को पता चला है, हम लोगों ने देखा है, इसका बैकग्राउंड देखा है। तो हुआ क्या, अब देखो मैंने बता दिया कि ताइवान के अंदर कौन आ गया, ताइवान के अंदर बहुत सारा चाइनीज़ इन्फ्लुएंस देखने को मिलता है, ये आपको पता चल गया। लेकिन क्या हुआ उसके बाद चाइना और ताइवान सेपरेट हो जाते हैं, अलग अलग हो जाते हैं। एक सिविल वॉर होती है, उस सिविल वॉर के थ्रू सेपरेट हो जाते हैं 1949 में, ठीक है। ताइवान की टेरिटरी अलग हो गई, चाइना की टेरिटरी अलग हो गई। लेकिन यहाँ पर चाइना इतना ज़्यादा बेवकूफ़ नहीं है। चाइना यहाँ पर एक स्टेटमेंट देता है। चाइना बाद में 1980s के आसपास यहाँ पर जब थोड़े बहुत रिलेशंस इंप्रूव होते हैं तब यहाँ पर एक स्टेटमेंट देता है कि जो ताइवान है वो चाइना का ही पार्ट है, ऐसा चाइना स्टेटमेंट देता है। और चाइना ये बोलता है कि हम लोग यहाँ पर वन कंट्री टू सिस्टम को मानते हैं।
जैसा हांगकांग के साथ रिलेशन खराब है ना, हांगकांग चाइना के रिलेशन से वैसे ही ऐसे यहाँ पर कर रखे हैं ताइवान के साथ। वन कंट्री टू सिस्टम का मतलब यह है कि चाइना और ताइवान दोनों एक ही कंट्री है, लेकिन यहाँ पर सिस्टम अलग अलग है, क्योंकि ताइवान के अंदर पॉलिटिक्स बिल्कुल अलग है, यहाँ पे इनका संविधान अलग है, फ्लैग अलग है। इस वजह से चाइना ने बोला कि ये, इस वजह से यहाँ पर चाइना ने बोला है कि ये वन कंट्री टू सिस्टम का तौर अपना रहे हैं, ये सिस्टम यहाँ पर लागू किया गया है। लेकिन आज के टाइम पर चाइना क्या चाहता है, ये वन कंट्री टू सिस्टम भी खत्म हो जाए। अब क्या हो, ताइवान पूरी तरह से टेरिटरी बन जाए, ताइवान पूरी तरह से पार्ट बन जाए किसका, चाइना का। तो अब यहाँ पर ये चाइना चाहता है इस चीज़ को लेकर। लेकिन क्या हुआ है कि ताइवान अब देखो काफ़ी हद तक थोड़ा बहुत सपोर्ट प्रोवाइड करवा चुका है बहुत सारे कंट्रीज से। होता क्या है, जब ये सारी चीज़ें हुई, चाइना ने बोला ताइवान हमारा पार्ट है, तो इसकी वजह से बहुत सारी कंट्रीज़ ने ताइवान को एज अ कंट्री रिकग्नाइज ही नहीं किया, ठीक है, क्योंकि चा-, चाइना इसका क्लेम करता है कि चाइना हमारा, चाइना कहता है ये हमारा पार्ट है, लेकिन बहुत सारी कंट्रीज़ ने इसको क्लेम ही नहीं, बहुत सारी कंट्रीज़ ने इसको रिकग्नाइज ही नहीं किया। अब यहाँ पर क्वेश्चन आता है कि बहुत सारी कंट्रीज़ रिकग्नाइज भी करती हैं, ठीक है, बहुत सारी कंट्रीज़ ने इसको बाद में रिकग्नाइज किया, सपोर्ट किया ताइवान को। लोग कहते हैं कि हाँ ताइवान के लोगों को एक अलग से सपोर्ट मिलना चाहिए, बिल्कुल यहाँ पर लोगों को रहने की आज़ादी है, ठीक है, ये ना चाइना के अंडर ना दबें, ये फोकस रखा गया। क्या क्वेश्चन एक ये भी आता है, इंडिया क्या इस यहाँ पर एज अ कंट्री रिकग्नाइज करता है, तो इंडिया नहीं, ठीक है, इंडिया यहाँ पर ताइवान को एज अ कंट्री रिकग्नाइज नहीं करता, ये आप लोग को ध्यान रखना है इसके बारे में। और इसी चीज़ को देखते हुए आज के टाइम पर चाइना को लेकर, चाइना को बहुत ज़्यादा टेंशन है। चाइना को टेंशन क्या है कि ताइवान को ना बहुत ज़्यादा सपोर्ट आ रहा है अलग अलग कंट्री से। और आज के टाइम पर क्या है ना कि सपोर्ट आ रहा है डेफिनेटली। क्या हुआ कि यूएस ने अपना सपोर्ट प्रोवाइड किया, यूएस ने बहुत सारे वेपन्स प्रोवाइड करवा रखे हैं आज के टाइम पर ताइवान को, तो ये एक कंसर्न वाली बात है। दूसरी कंसर्न वाली बात क्या है, ताइवान आज के टाइम पर बहुत सारी इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन का पार्ट बन चुका है। इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन मतलब ऐसी संगठन जहां पर बहुत सारी कंट्रीज की सरकारें आपस में मिलकर काम करती हैं, ठीक है, जैसे कि WTO, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन हो गया, एशिया पैसिफिक इकोनॉमिक कॉर्पोरेशन हो गया, Asian development central American bank for economic integration हो गया। तो इन सारी बॉडीज़ का ताइवान पार्ट देखने को मिलेगा। तो आप कह सकते हो कि ताइवान को आज के टाइम पर बहुत ज़्यादा रिकग्निशन मिल रही है। अगर ऐसा ही चलता रहा, ताइवान का ऐसे ही रोल चलता रहा, तो आने वाले टाइम पर और ज़्यादा सपोर्ट मिल सकता है। लेकिन इंडिया की साइड से सपोर्ट मिल रहा है आज के टाइम पर। आपको मालूम होगा अभी ताइवान का नेशनल डे सेलिब्रेट किया गया और मतलब इंडिया ने इसको विश भी किया, ठीक है, कि हाँ ताइवान का नेशनल डे है, इसको हमने विश भी किया था और इसको लेकर यहाँ पर ताइवान की तरफ से काफ़ी हद तक थैंक यू आया इंडिया के लोगों को, क्योंकि इंडिया के लोगों ने ये काम करके दिखाया है, सरकार हमारी कुछ बोलती नहीं है ताइवान को लेकर। फिर उसके बाद यहाँ पर एक चीज़ और मेंशनड है, देखो एक चीज़ ये भी मेंशनड है कि आज के टाइम पर ये सब चीज़ें जब देखने को मिली हैं तो इसी बीच में यूएस ने क्या करा है, यूएस ने बहुत कुछ यहाँ पे प्रोवाइड किया है ताइवान को, ठीक है। उसके साथ साथ आपको ये भी देखने को मिलेगा आज के टाइम पर चाइना एक और वजह से टेंशन में है, क्योंकि चाइना को काउंटर करने के लिए बहुत सारे ग्रुप्स बन चुके हैं, जैसे ऑकस ग्रुप बन चुका है, उसके बाद क्वाड ग्रुप है, तो ये सब यहाँ पर कहीं ना कहीं चाइना को टैकल करने के लिए ग्रुप्स बना दिए गए हैं। और जैसे मैंने बताया कि अभी क्या है कि जो एक तरीके से ताइवान को F sixteen fighter jet, arm drones, rocket system, harpoon missile, ये सारी चीज़ें प्रोवाइड करवा दी गई। हाँ, एक चीज़ और मैं याद कर रहा हूँ, इधर से याद आ गया कि इंडिया के जो रिलेशंस हैं, इंडिया ने काफ़ी हद तक सपोर्ट करना चालू किया ताइवान को। साथ ही साथ आप कह सकते हो कि ताइवान के साथ हमारी एक डील भी हो चुकी है सेमीकंडक्टर टेक्नोलॉजी को लेकर। तो ताइवान से हम लोग यहाँ पर सेमीकंडक्टर टेक्नोलॉजी ले रहे हैं, ये आप लोगों को ध्यान रखना है। तो आने वाले टाइम पर इंडिया भी काफ़ी हद तक सपोर्ट में आने वाला है ताइवान के, ऐसा आप लोग कह सकते हो। ओके, नाउ क्वेश्चन ये है कि सर ये इंपॉर्टेंट रिलेशन थे, बिल्कुल बहुत इंपॉर्टेंट रिलेशन थे, ये बहुत लंबा इशू है। आई होप आपको एक एक चीज़ क्लियर हो चुकी है, काफ़ी दिनों बाद हमने क्लियर किया है, लेकिन आज आपको ये क्लियर हो जाना चाहिए। देन अब उसके बाद एक और चीज़ आपको ये देखने को मिलेगी यहाँ पर कि देखो आपने यहाँ पर क्लियर कर दिया हमें ताइवान, इंडिया, चाइना, यूएस, इनके रिलेशंस क्लियर हो गए। इंडिया और ताइवान के रिलेशंस भी पूछे जा सकते हैं, बिल्कुल यहाँ पर आपको इंडिया ताइवान के रिलेशंस भी पूछे जा जा सकते हैं, तो उसको मैं कभी और डिस्कस करूँगा। उसके रिगार्डिंग मैंने आपको सारे पिक्चर्स भेज दिए हैं। आपको मालूम होगा हाल ही में ताइवान ने नेशनल डे अपना सेलिब्रेट किया, उसमें इंडिया और चाइना के सॉरी इंडिया और ताइवान के रिलेशंस के बारे में डिस्कशन हुआ था। ये सारे रिलेशंस मैंने आपको यहाँ पर एक पिक्चर्स के थ्रू प्रोवाइड करवा दिए हैं। साथ ही साथ इस पिक्चर को जूम करके आपको यहाँ पर मिल जाएगा। ये सारी चीज़ आपको क्लियर दिख रही होंगी किस प्रकार से काम किया गया है, करंट रिलेशंस क्या चल रहे हैं, इसको आप लोग एक बार जाकर गो थ्रू कर सकते हो, एक बार रीड कर सकते हो इसको। ओके, नाउ अब चलते हैं हम लोग आगे नेक्स्ट आर्टिकल पर। अगेन यहाँ पर दूसरे आर्टिकल में भी चाइना की ही चर्चा हो रही है। तो लगभग 43 कंट्रीज़ हैं, लगभग 43 कंट्रीज़ हैं जिन्होंने यहाँ पर एक तरीके से चाइना को बोला है कि इस चीज़ को लेकर कि चाइना कहीं ना कहीं उइगुर के राइट्स हैं उनको रेस्पेक्ट दे, क्योंकि चाइना के अंदर एक बहुत बड़ा डिस्प्यूट और देखने को मिलता है उइगुर मुस्लिम्स का। बोला यह जाता है कि चाइना उइगुर मुस्लिम्स के ऊपर बहुत ज़्यादा अत्याचार करता है। तो अभी बहुत सारी कंट्रीज़ बार बार फोकस ये करती है कि ये अत्याचार को रोका जा सके और ये ह्यूमन राइट्स वायलेशन को रोका जा सके। इस वजह से 43 कंट्रीज़ हैं, इन्होंने चाइना को बुलाया यूएन में और बोला कि आप उइगुर मुस्लिम्स की जो उइगुर के राइट्स हैं उनकी रेस्पेक्ट करो। तो इस चीज़ के ऊपर यहाँ पर चाइना के ऊपर फोकस किया गया है। अभी मैं आपको इसमें एक एक चीज़ करके क्लियर करूँगा, लेकिन उससे पहले मैंने यहाँ पर एक मैप लगाया था। हाँ, मैप ये देखने को मिलेगा। इधर आपको चाइना का मैप देखने को मिला, इधर ताइवान देखने को मिला। अभी हमने चाइना और ताइवान का रिलेशन कवर करे, ठीक है। अब क्या है यहाँ पर जब आप चाइना का मैप देखोगे तो इसमें एक रीजन आता है, ये वाला जिनजियांग वाला रीजन, इसका नाम है जिनजियांग वाला, ठीक है। अब ये जो रीजन है इसके अंदर ही उइगुर मुस्लिम्स यानी उइगुर मुस्लिम्स की कम्युनिटी बहुत सारी रहती है, ऐसा बोला जाता है। उनके कैंप्स वगैरह सेटअप कर रखे हैं, लेकिन उनके प्रति बहुत ज़्यादा अत्याचार होता है, ऐसा बोला जाता है। आर्टिकल जीएस पेपर टू के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। उइगुर्स बेसिकली है कौन? उइगुर्स एक predominantly Muslim minority Turkic ethnic group देखने को मिलेंगे। तो मुस्लिम माइनॉरिटी हैं, ऐसा आप ध्यान रखना। ये कहाँ कहाँ पे पाए जाते हैं? सेंट्रल और ईस्ट एशिया में आपको ये लोग देखने को मिलते हैं। उइगुर्स आपके टाइम पर आप देख पाओगे बहुत सारी कम्युनिटी चाइना के अंदर भी रहती है, ऐसा यहाँ पे बताया गया है। और चाइना के अंदर जो जिनजियांग वाला रीजन है वहाँ पर ये कम्युनिटी रहती है। प्लस यहाँ पर चाइना उनके ऊपर बहुत ज़्यादा अत्याचार यानी कि ह्यूमन राइट वायलेशन करता है। उसके बाद हमने देखा जिनजियांग वाले रीजन के साथ साथ कहाँ पे उज़्बेकिस्तान, किर्गिस्तान और कजाकिस्तान के अंदर भी ये उइगुर मुस्लिम्स की जो पॉपुलेशन है वो पाई जाती है। कौन कौन से एरिया? तो चाइना के अंदर जो जिनजियांग वाला रीजन है इसके साथ साथ किर्गिस्तान, कजाकिस्तान और तजिकिस्तान, इन तीनों वाले एरियाज़ के अंदर भी यहाँ पर क्या है, ये उइगर मुस्लिम्स पाए जाते हैं। ये आप लोग को ध्यान रखना है, इसके बारे में यहाँ पर मेंशनड है। नाउ जिनजियांग एक टेक्निकली ऑटोनॉमस रीजन है, मैंने आपको बता दिया, एक काफ़ी बड़ा रीजन देखने को मिलेगा। यहाँ पर मिनरल्स वगैरह भी बहुत ज़्यादा हैं, प्लस यहाँ पर आठ कंट्री से ये बॉर्डर्स को शेयर करता है जिनजियांग वाला रीजन। इंडिया भी है, पाकिस्तान भी है, रशिया भी है और अफगानिस्तान भी है। उसके बाद बोला गया यहाँ पर जो उइगर मुस्लिम्स रहते हैं लंबे समय से रह रहे हैं, लेकिन हो क्या रहा है, इनको जो कैंप्स में रख रखा है, इनके ऊपर फोर्स डिटेंशन हो रहा है। उसके बाद एक तरीके से इनके ऊपर पूरी तरह से अत्याचार ये हो रहा है कि इनको ये मुस्लिम्स हैं अपने अपने रिलीजन को अच्छे से फॉलो नहीं करने दिया जा रहा है, ठीक है। जो भी इनकी रिलीजियस बुक्स हैं वो सब चाइनीज़ एडिशन की दी जा रही हैं, उसमें बहुत सारी चीज़ें हटा दी गई हैं। उसके बाद जो एक तरीके से इनको बियर्ड वगैरह अपना ग्रो करने का हक नहीं है, तो मतलब उनकी बियर्ड कटवा दी जाती है। ये सारी चीज़ें यहाँ पर इस प्रकार के ये ह्यूमन राइट्स वॉयलेशन देखने को मिल रहे हैं चाइना की साइड से। हालांकि चाइना इसको अलग तरीके से क्लेम करता है, चाइना कहता नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है, चाइना ऐसा कुछ भी नहीं है, हम लोग यहाँ पर इनफैक्ट यहाँ पर एजुकेशन सेंटर वगैरह भी हमने ओपन कर रखे हैं, चाइना ये कहता है। लेकिन आप देखोगे बहुत सारी रिपोर्ट्स, इनफैक्ट बहुत सारे लोग वहाँ से निकल कर आके कैसे तैसे दूसरी जगह पर आकर उनने ये सारी सारी इन्फॉर्मेशन दी है, तो ये एग्जैक्टली यहाँ पे बताया जाता है। अब यहाँ पर एक क्वेश्चन ये भी आएगा, भारत का क्या स्टैंड है उइगर मुस्लिम्स को लेकर? तो भारत का स्टैंड ये है, इंडियन गवर्नमेंट ने आज तक अपनी चुप्पी रखी है, यहाँ पर उइगर मुस्लिम्स के ऊपर, उइगर क्राइसिस के ऊपर कोई भी स्टेटमेंट नहीं दिया है हमने, ये यहाँ पर आपको ध्यान रखना है। अब इसका वे फॉरवर्ड क्या हो सकता है? वे फॉरवर्ड यही है कि ज़्यादा से ज़्यादा जो कंट्रीज़ हैं या फिर सारी कंट्रीज़ हैं, सबको एक साथ इकट्ठा हो, चाइना को अर्ज करें, चाइना के ऊपर यहाँ पर जोर दें कि चाइना एकदम से तुरंत ही इमीडिएटली यहाँ पर ये जो एक तरीके से ह्यूमन राइट वॉयलेशन कर रहा है उसको रोक दे। ये यहाँ पर फोकस रखा गया और इसी चीज़ को देखते हुए चाइना को यूनाइटेड नेशन में बुलाया है ताकि उइगर राइट्स के जो भी एक तरीके से इनके राइट्स हैं उनको रेस्पेक्ट की जा सके और ये चाइना के थ्रू किया जा सके, उसके लिए यहाँ पर ये फोकस रखा गया है। I hope आपको ये क्लियर हो चुका है। ये देखो उइगर मुस्लिम्स के बारे में बताया गया, मैंने आपको सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवा दी गई है। उसके बाद यहाँ पर आपको ये बताया गया है, ठीक है, क्या क्राइसिस क्या क्या देखने को मिलता है, ये भी मैंने आपको सारी इन्फॉर्मेशन दे दी है। ओके, अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। एक और छोटा सा आर्टिकल ये देखने को मिलेगा, इसको मैंने हाईलाइट नहीं किया है। यहाँ पे चर्चा हो रही है जो बारबाडोस है, ठीक है, बारबाडोस को अपना पहला प्रेसिडेंट मिल चुका है, तो ये आर्टिकल वन डे एग्जाम में पूछा जा सकता है, तो इसके बारे में आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब यहाँ पर क्वेश्चन ये है कि पहले प्रेसिडेंट है कौन, तो यहाँ पे नाम है सैंड्रा मैसॉन, ठीक है। यहाँ पर आप देख पाओगे ये नाम दे रखा है सैंड्रा मैसॉन। आज के टाइम पर ये करंट गवर्नर जनरल है, इनको यहाँ पर एज अ प्रेसिडेंट रिकग्नाइज करने वाले हैं नवंबर थर्टी को। तो ये बोला गया नवंबर थर्टी को कंट्री अपनी पचपनवीं एनिवर्सरी को सेलिब्रेट करेगा, एनिवर्सरी ऑफ इंडिपेंडेंस, तो उसी के तौर पर यहाँ पर ये बात की जा रही है, ठीक है, क्योंकि ये वाली जो ये जो एक तरीके से बारबाडोस है ये भी कहीं ना कहीं ब्रिटिश के कंट्रोल में रहा करता था। अब बढ़ेंगे आगे, हम लोग चलते हैं अपने एडिटोरियल सेक्शन के ऊपर। तो आज का वीडियो काफ़ी शॉर्ट हो चुका है, है ना। <laughs> तो पेज नंबर सिक्स पर आते हैं, दैट इज़ एडिटोरियल. आज सैटरडे है, देखो सैटरडे में कोई एडिटोरियल ज़्यादा आते नहीं है और आज जो एडिटोरियल आए हैं वो कुछ खास भी नहीं है, ठीक है। एक ही एडिटोरियल इंपॉर्टेंट है क्योंकि सैटरडे में ग्राउंड जीरो वाले पेज पर कोई भी आर्टिकल आता नहीं है, ग्राउंड जीरो का पेज आता है। यहाँ पर आप इसको स्किप कर सकते हो। एक ही आर्टिकल इंपॉर्टेंट है और इसमें भी सारी इन्फॉर्मेशन इंपॉर्टेंट नहीं है। देखो बात की क्या की गई है, मतलब कभी कभी होता है ऐसा, काफ़ी बार मतलब देखने को मिलता है। अब यहाँ पर क्या है, मैंने एडिटोरियल पढ़े, अब पढ़ने के बाद ये काम का नहीं है, दूसरा पढ़ा ये काम का नहीं है, तीसरा पढ़ा ये काम का नहीं है, तो मैंने कहा यार पढ़ा ही क्यों, चलो कोई बात नहीं। यहाँ पर एक आर्टिकल दे रखा है, ये बोला गया केरला के अंदर आप देख पाओगे बहुत सारे इंसिडेंट्स देखने को मिलते हैं, खासकर एनवायरनमेंट डिजास्टर, नेचुरल डिजास्टर्स देखने को मिलते हैं। लेकिन मेन क्या है, लैंडस्लाइड। लैंडस्लाइड बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है। बारिश के कारण अभी लैंडस्लाइड हुई और उस लैंडस्लाइड की वजह से लगभग 42 लोगों की डेथ हुई है, ऐसा यहाँ पर केरला के अंदर ये सारी चीज़ें रिकॉर्ड करी गई हैं। अब यहाँ पे मेंशन किया गया सबसे पहले रीजंस क्या है लैंडस्लाइड के। देखो बारिश हो रही है वो आम बात है, लेकिन लैंडस्लाइड क्या है, लैंडस्लाइड क्यों हो रही है? क्योंकि केरला के अंदर बहुत सारा कंस्ट्रक्शन चल रहा है हाई स्लोप्स के ऊपर, जो पहाड़ पर एरियाज हैं, हिली एरियाज हैं, वहाँ पर रेगुलरली कंस्ट्रक्शन चल रहा है। बहुत सारे रिजॉर्ट्स वगैरह बना रखे हैं, होटल्स बना रखे हैं, रोड्स का कंस्ट्रक्शन है, हाईवेज़ का कंस्ट्रक्शन है। तो क्या होता है यहाँ पर ये जो बारिश होती है, अब लैंडस्लाइड वाली जब सिचुएशन क्रिएट होती है, क्योंकि ऑब्वियसली क्या होता है लैंडस्लाइड कब हो रही है, जब आपने यहाँ पर काफ़ी कंस्ट्रक्शन कर रखा है, आपने जो हिल वाला एरिया है उसकी वेजिटेशन ख़त्म कर दी है, वहाँ पर पेड़ पौधे थे अच्छे खासे, पेड़ पौधों की मदद से जो पेड़ पौधों की जड़ थी वो उन्होंने सॉइल को जकड़ के रख रखा था, तो वो एकदम से रुका हुआ एक तरीके से स्थिर ज़मीन थी। लेकिन है क्या, आपने वहाँ से ये सारा वेजिटेशन, सारी हरियाली ख़त्म करी है और उसके बाद यहाँ पर क्या करा, हरियाली ख़त्म करने के बाद आपने यहाँ पर कंस्ट्रक्शन किया है और कंस्ट्रक्शन करने की वजह से क्या हुआ, यहाँ पे बारिश होती है तो इस प्रकार के लैंडस्लाइड ज़्यादातर देखने को मिलते हैं। और ये जो लैंडस्लाइड है इसकी वजह से जो ऊपर कुछ जो आपने कंस्ट्रक्शन कर रखा है, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कर रखा है, वो तो बर्बाद होता है, साथ ही साथ जो लैंडस्लाइड के नीचे जो एरियाज़ बने हुए हैं वहाँ पर ये सारी चीज़ें ढह कर जाती हैं, वो भी बर्बाद होती हैं। ये चीज़ें डायरेक्टली यहाँ पर मैंशन करी हैं ऑथर ने, तो इसका पूरा क्रक्स मैंने आप लोगों को बताया, जो इन्होंने पैरा पैरा वाइज बताया, ये सब मैंने क्रक्स में एकदम टू द पॉइंट आपको ये सारी चीज़ें बताई है। नाउ क्वेश्चन ये है कि सोल्यूशन क्या है। देखो सोल्यूशन इसका क्या हो सकता है, यहाँ से यहाँ तक इन्होंने कंस्ट्रक्शन के बारे में बातचीत की, कंस्ट्रक्शन मैंने आप लोगों को बता दिया क्या क्या हो रहा है वहाँ पर, क्या क्या एग्जैक्टली देखने को मिल रहा है। अब इन्होंने बोला है कि टेक्निकल एक्सपर्टीज़ की हम लोग को ज़रूरत है, इसका सोल्यूशन डायरेक्टली ये मेंशन है। देखो एडिटोरियल में हमें आंख बंद करके सारी चीज़ें कवर नहीं करनी है, काम की चीज़ें निकालनी है। अब केरला के अंदर क्या प्रॉब्लम है वो देख लिया, अब इशू का सोल्यूशन देख लो, काम खत्म, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है, जो टेक्निकल एक्सपर्टीज़ हैं उनकी हमें ज़रूरत है, एक्सपर्ट्स की ज़रूरत है, ऐसा बताया गया है। जो टेक्निकल एक्सपर्टीज़ हैं, जब भी आप लोग कोई कंस्ट्रक्शन कर रहे हो, जब भी आप री इंजीनियरिंग कर रहे हो अर्थ को, जब भी आप यहाँ पर आप कह सकते हो आ, कुछ भी यहाँ पर डेवलप कर रहे हो, तो उसके लिए क्या है, आपको अर्थ साइंटिस्ट की ज़रूरत है, इंडिपेंडेंट पब्लिक पॉलिसी एक्सपर्ट्स की ज़रूरत है, इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स की ज़रूरत है और citizens from the affected areas की ज़रूरत है, ऐसा यहाँ पे बोला गया, ठीक है। तो यहाँ पर एक्सपर्टीज़ की ज़रूरत होना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है, ऐसा बताया गया है। प्लस कंस्ट्रक्शन आप धीरे धीरे लेकर चलो, ऐसा नहीं कि आप लोग यहाँ पर पूरा एक लंबा सा आपने कंस्ट्रक्शन तौर तय कर लिया है, उस पर फोकस नहीं रखना है।
और जो ये प्रोजेक्ट्स हैं इनको आप बहुत जल्दबाजी में जब बनाते हो तो कहीं ना कहीं यहाँ पर एक तरीके से ये भी बहुत सारे प्रॉब्लम्स फेस करते हैं, ऐसा यहाँ पे बताया गया है। तो हम लोगों को क्या है, थोड़ा सा चीज़ों को एनालाइज करना पड़ेगा और थोड़ा सा चीज़ें हमें लिमिटेड करनी पड़ेंगी। हम लोग को एनालाइज करने के बाद थोड़ा सा लिमिट में काम करना पड़ेगा। जो हिली एरियाज़ हैं वहाँ पर आँख बंद करके सारी और मतलब तेज़ी से चीज़ें डेवलप नहीं करनी है, क्योंकि लैंडस्लाइड आपको तभी देखने को मिलती है जब आप हिली एरियाज़ पर ज़्यादा डेवलपमेंट कर देते हो, ठीक है। तो आपको हिसाब से चलना पड़ेगा और उसके लिए आपको नई नई पॉलिसीज़ और उसके लिए आपको टेक्निकल जो एक्सपर्ट्स हैं उनको हायर आप कर ही सकते हो, ठीक है। तो ये यहाँ पर ये चीज़ें मेंशनड है। आई होप आपको ये चीज़ें क्लियर हो चुकी हैं, इसमें और ज़्यादा कुछ भी नहीं है, इसको आप लोग यहाँ पर इस आर्टिकल को ख़त्म कर सकते हो। लेकिन इसके साथ एक आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, उसको हमने छोड़ दिया है, वो बहुत पहले है, मैं आगे भी आपको वो भी कवर करवा देता हूँ। एक आर्टिकल आपको ये देखने को मिलेगा, पता नहीं कैसे ये आर्टिकल मैंने छोड़ दिया, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे बात की गई है एमर फल्कन के बारे में। ये जो आपको बर्ड देखने को मिलेगी एक तरीके से मणिपुर के अंदर आई है और ये माइग्रेट कर, देखो हर साल इसका माइग्रेशन बहुत लंबा होता है, मतलब कि माइग्रेशन मतलब एक जगह से दूसरी जगह में इसका आना जाना लगा रहता है। तो इस बर्ड के बारे में आपको काफ़ी सारी चीज़ें बतानी है, बता देता हूँ। तो प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। एमर फल्कन ये जो बर्ड है बेसिकली ये दुनिया की एक तरीके से आप कह सकते हो लार्जेस्ट ट्रैवलिंग रैप्टर है। रैप्टर मतलब यहाँ पर ये दूसरे जानवरों को खाने वाली रैप्टर स्पीशी है। बहुत लंबा ट्रैवल करती है, लगभग 22,000 किलोमीटर तक का अपना माइग्रेटरी रूट इसका देखने को मिलेगा। मतलब आप समझ सकते हो 22,000 किलोमीटर तक का ये ट्रैवल कर सकती है। जो साइबेरिया और जो नॉर्दर्न चाइना है वहाँ से ओरिजिनेट होती है, वहाँ से निकलती है और वहाँ से निकलकर साउथ अफ्रीका तक ये बर्ड जाती है, मतलब इंडिया घूमते हुए साउथ अफ्रीका तक जाती है, ऐसा यहाँ पर बताया गया है, ठीक है। इंडिया के अंदर भी बहुत सारी ये इस प्रकार की बर्ड्स देखने को मिलती हैं। ये माइग्रेटरी बर्ड्स है जैसा आपको पता चल गया है। उसके बाद जो इनका नाम है आमर, कहाँ से आया है? आमर नदी से यहाँ नाम लिया गया है। एक आमर रिवर आपको देखने को मिलेगी, वो रिवर रशिया और चाइना के बीच में बॉर्डर करती है, ठीक है। तो उसी रिवर के नाम पर इस चिड़िया का नाम आपको देखने को मिलेगा, रैप्टर स्पीशी का नाम देखने को मिलेगा। अब नागालैंड के अंदर जो दोयंग लेक है वो एक तरीके से बेटर नॉन स्पॉट ओवर है, मतलब कि वहाँ पर ये हमेशा देखने को मिलती ही मिलती है, मतलब हर साल आपको ये एमर फाल्कन वहाँ पर देखने को मिलेगा। कहाँ पर? नागालैंड की दोयंग लेक पर, ठीक है। और दोयंग लेक से फिर ये साउथ अफ्रीका जाती है, साउथ अफ्रीका से वापस से ये कहाँ पर? अपने घर, ठीक है, अपनी जहाँ पर भी एक तरीके से जो भी मंगोलिया चाइना वाला एरिया है वहाँ पर। उसके बाद जो ये बर्ड्स हैं ये आईयूसीएन कैटेगरी के अंदर लीस्ट कंसर्न है, मतलब काफ़ी सारी मात्रा में आपको देखने को मिलेंगी, लेकिन अगर इनकी हंटिंग करते रहेंगे हम लोग तो ये भी खत्म हो जाएंगे, ये आपको देखने को मिलेगा। आर्टिकल में क्या चर्चा हो रही है, ये मणिपुर में देखने को मिली। अब मणिपुर में जब देखने को मिली तो वहाँ के जो मिनिस्टर हैं उन्होंने यहाँ पर फोकस किया कि देखो इस चिड़िया को हंट नहीं करना चाहिए, ठीक है, हंट आपको नहीं करना है बिल्कुल भी, इसको नहीं मारना है। अगर कोई मारता है तो Manipur wild life protection act 1972 के अंडर में क्या होगा, इनको जिस जो भी व्यक्ति काम करेगा उसको काफ़ी सालों की सज़ा मिल सकती है। सज़ा के साथ साथ यहाँ पर पच्चीस हज़ार रुपये का जुर्माना भी हो सकता है, वो यहाँ पर बताया गया।
आई होप आपको ये क्लियर हो चुका है, ठीक है। तो गाइज यहाँ पर ये छोटी छोटी चीज़ें थी, आई होप आपको सारी चीज़ें क्लियर हो चुकी हैं। आज जो एनालिसिस है वो काफ़ी छोटा सा ही था, ज़्यादा कुछ खास चीज़ें थी भी नहीं, जो इंपॉर्टेंट थी, जहाँ पर डिस्कशन की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत थी, गहराई की ज़रूरत थी, वो मैंने आपको यहाँ पे बता दी है। नाउ इसी के साथ करते हैं हम लोग अपने लेक्चर को समाप्त। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।